हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जानेंगे कोल्ड ड्रिंक प्रोवाइड करने वाली कंपनीज़ के बारे में, जैसे Coca Cola, Thums Up, Pepsi, Sprite, Mirinda, Limca आदि। ये कंपनियां किस देश की है? उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारी आने वाली न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे Coca-Cola कंपनी के बारे में। Coca-Cola एक अमेरिका की कंपनी है जिसका मुख्यालय अमेरिका के जॉर्जिया राज्य के अटलांटा शहर में है। इसकी स्थापना सन 1886 यानी 1886 में डॉक्टर जॉन पेम्पबर्टन ने की थी। Friends, Coca Cola company Coca Cola के अलावा अन्य कई प्रकार की कोल्ड ड्रिंक ब्रांड की भी मालिक है, जैसे कि Sprite जो कि लेमन फ्लेवर में होती है, Fanta जो ऑरेंज फ्लेवर में होती है, माजा जो मैंगो फ्लेवर में होती है, लिम्का जो लेमन फ्लेवर में होती है। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें Thumbs Up की, Thumbs Up एक भारतीय कंपनी थी लेकिन इसे Coca-Cola ने खरीद लिया। अब यह भी अमेरिका की कंपनी हो गई है। फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे पेप्सी के बारे में। पेप्सी Pepsico कंपनी का एक कोल्ड ड्रिंक ब्रांड है। Pepsico कंपनी पेप्सी के अलावा अन्य कई प्रकार की कोल्ड ड्रिंक ब्रांड की भी मालिक है, जैसे कि Mirinda जो ऑरेंज फ्लेवर में होती है, Mountain Dew जो थोड़ा तीखा मीठा लेमन फ्लेवर में होती है, 7UP जो लेमन फ्लेवर में होती है। पेप्सिको की स्थापना 1965 यानी 1965 में हुई थी, जिसका मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर अमेरिका के न्यूयॉर्क राज्य के परचेज शहर में है। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करें और आप किस कंपनी की कोल्ड ड्रिंक ज़्यादा पीते हैं ये हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, have a nice day.